नमस्का दोस्तों आपका हमारी यूट्यूब चैनल में स्वाज़त है दोस्तों आज की इस वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि बहुत सारे लोग कन्फ्यूजन हो जाते हैं कि इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड और इंटरनेट बैंकिंग प्रॉफाइल पासवर्ड में अंतर नहीं कर पाते हैं किसका पासवर्ड इसमें करके लागिन करने लगते हैं तो पासवर्ड रांग बोल देता है तो दोस्तों आज की वीडियो में यहीं बताने वाला हूँ अगर आपका एकाउंट SBI में है स्टेट बैंक आप इंडिया में और आप यह उन्हों में रि इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड है जो हम लागिन करते हैं यहां से यह इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड है और दोस्तों दूसरी बात जैसे यहां से हमपना यूजर नेम और पासवर्ड डाल करके लागिन करते हैं तो दोस्तों यहां से हमपना लागिन करते हैं दोस्त जो इसके अंदर जो है कि एगर हमें transaction करना हो जाता है या कुछ email ID update करना पड़ जाता है या कुछ changing करना पड़ जाता है ATM card apply करना पड़ जाता है तो जो है कि में profile password की जरूरत पड़ती है या password change करना पड़ जाता है तो profile password की जरूरत पड़ती है तो देखिए profile password की जरूरत कहा पढ़ती है अगर आप यहां से जाएंगे सेटिंग में और यहां से देखेंगे इंटर्णिट बैंकिंग पासवर्ड और रिसेट प्रफाइल पासवर्ड यहां पर आ रहा है जैसे कि अगर हमें यहां समाली जगर अभी हम बैक आ जाते हैं और यहां से देखेंगे आप यहां सर्विस रिक्वेश्ट पर जाएंगे देखेंगे यहां से अगर हमें कुछ डेविट कार्ड अपलाई करना है तो यहां से हमें जो है कि इन्टनेट बैंकिंग पॉर्फाइल पासवर्ड की जरूरत पड़ती है यहांसे जो है कि है मैं पॉर्फाइल पासवर्ड चेली है यहांसे यहांसे मैं डॉल यॉक्षि işte ala estmsu अच्छ हो एक हम से हम म्हां बाइल करें करें लागन करते हैं तो दोस्तों देख समझें द्धार करें कि नंकर के दोस्तों Tapi सब्से समझने का उरर आपको हम दिखा है यहां क्रोम ब्राउजर में ऊपन करकर करके आपको यहां से जिसे अगर आप यहां से ठोलते हैं इस बी आई यहां से अगर हम लागिन करते हैं लागिन करेंगे देख सकते हैं आप यहां से लागिन करते हैं आपको दिखाते हैं लागविन करके तो दोस्तों अपनों यूजिए ओधु आईडी और पासवड डाल चुके हैं सी देखिए कैप्चर कोड डालने के लिए भीर और कैप्चर कोड माई x y e G तो यहाँ से लिए हम लॉग इन करते हैं दोस्तों यहां से आप देख सकते हैं एक वन टाइम पासवर्ड आता है मुबाइल पो टीपी जिसको लिए करके हम भी फील कर देते हैं यहां पर तो दोस्तों यहां से हमना OTP डाल चुके हैं हैं यहां से submit करते हैं तो देख सकते हैं यहां से जो है कि हम सिफ login कर सकते हैं अगर हमें कोच payment करना है तो payment करने के लिए profile password की जरूत परती है दोस्तों अगर आपको वीडियों समझ में आया वह अच्छी लगी है तो वीडियों को लाइक जरूर करें और चलने को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों यह सबसे सिम्पल तरीका था समझने का और जो है कि आप यहां से आपको मैंने बता दिया सीधे सीधे कि अगर आप को यही इंटरनेट बैंकिंग को ही बहुत लोग लाग इन पासवर्ड ही बोलते हैं जो कि वही दोनों सेम ही लाग इन पासवर्ड और इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड यहां से आप आप डालते हैं जो है कि ये इंटेनिट बैंकिंग पासवर्ड है और जो आपको लॉग इन करने के बाद जो कुछ चेंज करते हैं या कुछ अप्लाई करते हैं एटियम कार्ड के लिए तो वहां पर फैल पासवर्ड की जरूरत पड़ती है